ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत Goswamy Tulsidas जी द्वारा विरचित Sri Ramcharit Manas के Kishkinda kand से Kishkinda kand से आज लगभग अंतिम सोपान तक पहुंच गए हैं। आज अंतिम पद की व्याख्या आज मैं अभी करने जा रहा हूं। अब सारे वानर योद्धा आराम से वहां बैठ के कैसे अब समुंदर पार करना है, इसके लिए क्या-क्या करना है, कैसे करना है, अब आपस में अपनी अपनी शक्ति परीक्षण और शक्ति की जो बातें चल रहे हैं, अब आगे देखेंगे। अंगद कहइ जाउँ मैं पारा, जियँ संसय कछु फिरति बारा। जामवंत कह तुम्ह सब लायक, पठइउ किमि सबहि कर नायक। कहइ रीछपति सुनु हनुमाना, का चुप साधि रहेहु बलवाना। पवन तनय बल पवन समाना, बुधि बिबेक बिग्यान निधाना। कवन सो काज कठिन जग माहीं, जो नहिं होई तात तुम्ह पाहीं। राम काज लगि तव अवतारा, सुनतहि भयउ पर्वताकारा। कनक बरन तन तेज बिराजा, मानहुँ अपर गिरिन्हि कर राजा। सिंहनाद करि बारहि बारा, लीलहि नाघौ जलनिधि खारा। सहित सहाई रावणहि मारी, आनव इहाँ त्रिकूट उपारी। जामवंत मैं पूछूं तोही, उचित सिकावन दीजहु मोही। यतना करहु तात तुम जाई, सीतहि देखि कहहु सुधि आई। तब निज भुज बल राजीव नयना, कौतुक लागी संग कपि सेना। कपिसेन संग संघारी, निशिचर रामु सीतहि आनी है। त्रैलोक पवन त्रैलोक पावन, सुजस सुरि मुनि सुर मुनि नारदादि बखानी है। जो सुनत गावत कहत समुझत परम पद पर ना पावई। रघुवीर पद पाथोज मधुकर दास तुलसी गावै। भव भेषज रघुनाथ जसु सुनहि जे नर अरु नारी।
तिन्ह कर सकल मनोरथ सिद्ध करहि त्रिसरारी। नीलोत्पल तन श्याम काम कोटि शोभा अधिक, सुनिव तास गुण ग्राम जासु नाम अघ कग बदिक। देखिए अब आपस में एक एक कितना काम कर सकते हैं, कितने योग्य हैं। अब अंगद, अंगद कहइ जाऊँ मैं पारा, जिय संशय कछु फिरति बारा। जामवंत कह तुम सब लायक, पटयब किमि सबही कर नायक। अंगद ने कहा मैं पार तो चला जाऊंगा, लेकिन लौटते समय के लिए हृदय में कुछ संदेह। अब जाने का तो है लेकिन अब मैं आ सकता हूँ नहीं, वो तो संदेह व्यक्त किया। अब जाम्बवान ने कहा तुम सब प्रकार से योग्य हो, इसमें कोई संदेह नहीं है, परंतु तुम सबके नेता हो, <clears throat> तुम्हें कैसे भेजा जाए। कहई रीछपति सुनो हनुमाना, का चुप साधि रहे हु बलवाना। पवन तनय बल पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना। ऋक्षराज जाम्बवान ने वानर श्रेष्ठ श्री हनुमान जी से कहा, हे हनुमान, हे बलवान, सुनो, तुमने ये क्या चुप साध रखी है। अभी तक तो सभी लोग बोल रहे हैं, लेकिन हनुमान जी बिल्कुल चुप बैठे। यही हनुमान जी की विशेषता है। तुम पवन के पुत्र हो और बल में पवन के समान हो। तुम इसके साथ साथ बुद्धि, विवेक और विज्ञान की खान हो। ये हनुमान जी का गुण है। कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होई तात तुम पाही। राम काज लगी तव अवतारा, सुनतहि भयव पर्वताकारा। जगत में कौन सा ऐसा कठिन काम है जो है तात, आपके लिए कोई आई ही नहीं कठिन काम, तुमसे ना हो सके और कोई ऐसा कोई काम है क्या? और भी प्रभु श्री रघुनाथ जी के कार्य के लिए ही तो तुम्हारा अवतार हुआ। अब हनुमान जी को वो याद दिला रहे हैं। यह सुनते ही श्री हनुमान जी पर्वत के आकार, मतलब अत्यंत विशाल काय हो गए हैं। कैसे हैं? तुलसीदास जी के शब्दों में देखिए, कनक बरन तन तेज बिराजा, मान अपर गिरिन्हि कर राजा। सिंहनाद कर बारही बारा, लीलहि नाघव जलनिधि खारा। देखिए उनका सोने का सा रंग है, शरीर पर तेज सुशोभित हैं, मानो दूसरा पर्वतों का राजा सुमेरु हो। हनुमान जी ने बार बार सिंहनाद करके कहा, मैं इस खारे समुद्र को केल में ही लांग सकता हूँ। लांगने के लिए कोई प्रयास की कर रहे, केल केल में मतलब ऐसे ही यूं ही मैं लांग सकता हूँ। सहित सहाय रावण ही मारी, आनव यहाँ त्रिकूट उपारी। जामवंत मैं पूछूं तो ही, उचित सिखावन दीजहु मोहि। देखिए, और सहायकों सहित रावण को मारकर त्रिकूट पर्वत को ही उखाड़ कर यहाँ ला सकता हूँ, क्योंकि माँ सीता माँ के लिए वहाँ तक जाने की क्या जरूरत है। उन सबको मार के सीधा त्रिकूट पर्वत पर स्थित सीता माँ को सीधा त्रिकूट पर्वत के साथ यहाँ मैं ले आ सकता हूँ। लेकिन देखिए, वही हनुमान जी इतनी शक्तिशाली होने के बावजूद भी वो जाम्बवान से पूछ रहे हैं, हे जाम्बवान, मैं तुमसे पूछता हूँ, तुम मुझे उचित सीख देना, मुझे क्या करना चाहिए, आप सही सलाह दीजिए। ये शक्तिशाली की और जो शक्तिशाली और बुद्धिमत्ता के मूर्तिमान रूप हनुमान जी हैं, यही इसी से हमें ये सीखना चाहिए कि शक्ति ही नहीं, उनके उचित बुद्धि भी चाहिए। यतना करहु तात तुम जाई, सीता ही देख कहु सुधि आई। तब निज भुज बल राजीव नैना, कौतुक लाग संग कपि सेना। जाम्बवान ने कहा, हे तात, तुम जाकर इतना ही करो कि सीता जी को देख कर लौटाओ और उनकी कब्र कह दो, बस वहाँ है या नहीं पूरा देखकर उनसे संबंधित समाचार ले आओ। इसके बाद कमल नयन राजीव नयन प्रभु श्री रामचंद्र जी अपने बाहुबल से ही, मतलब सारे राक्षसों का संहार करके सीता जी को ले आएंगे। और बस यहाँ प्रभु ही कर पाएंगे, प्रभु ही करेंगे, और कौन कर सकते। लेकिन हम सबको इसीलिए सहायता के रूप में, मतलब खेल के लिए ही वे वानरों की सेना साथ लेंगे, क्योंकि ये तो प्रभु तो मनुष्य रूप धारण किया तो ऐसे व्यवहार करते हैं, लेकिन प्रभु के तो क्या असंभव की बात है। कपिसेन संग संघारी निशिचर रामू सीता ही आनी है। त्रैलोक पावन सुजस सुर मुनि नारदादि बखानी हैं। जो सुनत गावत कहत समुझत परम पद नर पावई। रघुवीर पद पाथोज मधुकर दास तुलसी गावे। देखिए, वानरों की सेना साथ लेकर राक्षसों का संहार करके प्रभु श्री रामचंद्र जी सीता माँ को ले आएंगे, तब देवता और नारद आदि मुनि भगवान के तीनों लोकों को पवित्र करने वाले सुंदर यश का बखान करेंगे, जिसे सुनने से, गाने से, कहने से, समझने से मनुष्य परम पद पाते हैं और जिसे श्री प्रभु श्री रामचंद्र जी के चरण कमल का मधुकर भमर तुलसीदास गाता है। इससे पता चलता है कि तुलसीदास की दास्य भक्ति के उदाहरण हैं। भव भेषज रघुनाथ जस सुनहि जे नर अरु नारी, तिन्ह कर सकल मनोरथ सिद्ध करहि त्रिसिरारी। मैं प्रभु श्री रामचंद्र जी का यश, भव मतलब जन्म मरण रूपी रोग की अचूक दवा है। जो पुरुष और स्त्री मतलब जो भी हो प्राणी इसे सुनेंगे। त्रिशिरा के शत्रु अर्थात प्रभु श्री रघुनाथ जी उनके सब मनोरथों को सिद्ध करेंगे। नीलोत्पल तन श्याम काम कोटि शोभा अधिक, सुनिव तास गुण ग्राम जासु नाम अग कग बदिक। जिनका नीले कमल के समान श्याम शरीर है, जिनकी शोभा करोड़ों करोड़ों कामदेवों से भी अधिक है और जिनका नाम पाप रूपी पक्षियों को मारने के लिए बदिक अर्थात व्यादाद शिकार के समान है, उन श्री रघुराम रघुनाथ जी के गुणों के समूह लीला को अवश्य सुनना चाहिए। अब इस पद का और एक बार संक्षेप में मैं अर्थ बताना चाहता हूँ। अब अंगद ने कहा, मैं पार तो चला जाऊंगा, लेकिन लौटती वक्त, लौटते वक्त आने में कुछ मुझे संदेह है, मैं कैसे आ सकता हूँ, नहीं आ सकता हूँ। जाम्बवान ने कहा, तुम सब लायक हो, आप कर सकते हैं, लेकिन तुम सबके नायक अर्थात स्वामी हैं आप हो, तुम्हें कैसे हम भेजा जाए। ऋक्षराज जाम्बवान ने वानर श्रेष्ठ श्री हनुमान जी से कहा, हे हनुमान जी, हे बलवान, सुनो, तुमने क्या चुप्पी साध रखी है। तुम पवन के पुत्र हो और तुम्हारा बल पवन के ही समान है। तुम बुद्धि, विवेक और विज्ञान के भंडार भी हो। विश्व में ऐसा कौन सा कठिन काम है जो हे तात तुमसे नहीं हो सकता। मतलब हनुमान के लिए कोई ऐसा काम नहीं है। तुम्हारा अवतार धारण ही प्रभु श्री रामचंद्र जी के कार्य के लिए हुआ है। यह सुनते ही अब हनुमान जी पर्वत के आकार के हो गए हैं। उनके शरीर का रंग सोने का सा है, शरीर पर तेज विराजमान है, मानो वे दूसरे पर्वतराज सुमेरु हो।
हनुमान जी ने बार बार सिंह की तरह गरज गरज कर कहा, मैं इस खारे समुद्र को केल ही केल में लांग सकता हूँ और रावण को और उसके संपूर्ण सेना को एकदम मार कर त्रिकूट पर्वत को ही उखाड़ कर यहाँ मैं ले आ, ले आ सकता हूँ। देखिए इतनी शक्तिशाली है, लेकिन क्या पूछा, हे जाम्बवान मैं तुमसे पूछता हूँ, तुम मुझे उचित सीख दो, मुझे वहाँ जाके क्या करना है। जाम्बवान ने कहा, हे तात, तुम जाकर केवल इतना ही करो कि सीता जी को देखकर राम जी का, प्रभु श्री रामचंद्र जी का समाचार सीता जी को और सीता जी का समाचार ले आके प्रभु श्री रामचंद्र जी को देना ही आपका काम है। कमल नयन प्रभु श्री रामचंद्र जी ही अपने ही बाहुबल से रावण का संहार कर सीता जी को लौट ले आएंगे, लौटाएंगे, लेकर आएंगे। लेकिन ये सब कौतुक अर्थात लीला करने के लिए ही वे वानरों की सेना साथ ले जाएंगे। लेकिन वानरों से क्या मतलब है, प्रभु तो एक क्षण का काम है। और वानर सेना को साथ लेकर सारे निशाचरों का संहार करके प्रभु श्री रघुनाथ जी माता सीता जी को ले आएंगे। तब देवता और नारद आदि संपूर्ण मुनिगण तीनों लोकों को पवित्र करने वाले इस सुंदर यश का वर्णन करेंगे। देखिए यहाँ तुलसीदास जी कहते हैं, जिसे सुनने से, गाने से, कहने से और समझने से मनुष्य शत प्रतिशत भगवान का जो स्थान मतलब परम पद अर्थात वैकुंठ पाता है। वैकुंठ प्राप्त करने में कोई संदेह नहीं। और जिसे श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों का भ्रमर तुलसीदास गाता है। यहाँ देखिए भगवान के सुयश को मतलब भगवान की लीलाओं और भगवान की कथाओं को सुनने से, सुनने, गाने, कहने और समझने से क्रमशः सालोक्य, सामीप्य, सारूप्य और सायुज्य मुक्ति मिलती है। सुनत में श्रवण भक्ति, गावत कहत में कीर्तन भक्ति, समझत में स्मरण और रघुबीर पद पातोज मदकर में पाद सेवन भक्ति है। यहाँ नवधा भक्ति में अलग अलग भक्तियों का वर्णन किया है। श्री रघुवीर का यश जन्म मरण रूपी भवरोग के लिए एक विशेष औषध है, दवा है, जो स्त्री पुरुष ही नहीं संपूर्ण प्राणी इसे सुनते हैं। त्रिशिरा के शत्रु प्रभु श्री रघुनाथ जी उनके संपूर्ण मनोरथों को सिद्ध करते हैं। नील कमल के समान जिनका श्याम शरीर है, जिसमें करोड़ों कामदेवों से भी अधिक शोभा है और जिनका नाम पाप रूपी पक्षियों के लिए एक शिकार मतलब व्याघ के समान है, मतलब संपूर्ण नाश करते हैं। जिस प्रकार जो श्री रामचंद्र जी के गुणों को अवश्य सुनना चाहिए। इति श्रीमद् रामचरितमानसे सकल कलि कलुषम विध्वंसने चतुर्थ सोपानः समाप्तः। कलयुग के समस्त पापों को, पापों के नाश करने वाले Sri Ramcharit Manas का यह चौथा सोपान किष्किंधा कांड समाप्त हुआ है। इसके पहले सुंदर कांड कर पाया हूँ, अब किष्किंधा कांड भी प्रभु की कृपा से कर पाया हूँ। मैं प्रभु से इतना ही विनती करता हूँ, अनुरोध करता हूँ, प्रभु भक्ति दें और आगे भी इस कार्यक्रम का मैं निरंतर आगे करने के लिए मुझको शक्ति प्रदान करे। जय श्री रामचंद्र प्रभु। श्री सीता राम लक्ष्मण हनुमान की जय। जय श्रीमन्नारायण।